पिछले हफ्ते Narayan Murthy जी ने यह कहा था एक इंटरव्यू में कि India की जो यंग जनरेशन है उनको 70 आवर्स पर वीक काम करना चाहिए।
Our youngsters must say, this is my country. I want to work 70 hours a week.
कई सारे लोग इसकी सपोर्ट में आए, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो शार्क टैंक India जो टीवी पे आ, एक बहुत बड़ा बड़ा प्रोग्राम आता है, बहुत पॉपुलर है। तो इन्होंने ट्वीट करके कहा कि हम लोग आज भी 70 आवर्स से ज़्यादा काम कर रहे हैं पर वीक। उन्होंने कहा कि भी हमारा देश जो है एक गरीब देश है, तो अगर अपने देश को आगे लेके जाना है तो जो youngsters हैं उनको काम करना पड़ेगा एवरी वीक फॉर 70 आवर्स। इन्होंने कहा कि भैया ये वॉलंटरी है, आपका मन करे तो 70 आवर्स काम करो, आपका मन करे तो आप नाइन टू फाइव जॉब करिए। यंग जो लोग होते हैं कॉलेज से पास आउट होते हैं, अपना करियर शुरू करते हैं, वो वो फुल ऑफ एनर्जी होते हैं, उनके पास एक अच्छा डिसेंट जो है टाइम भी होता है, आपके पास एनर्जी है, आप लॉन्गर आवर्स तक भी काम कर सकते हो। तो आपको सीखना भी तो बहुत कुछ है ना, अपने करियर को एक्सेल करने के लिए, अपने करियर में आगे जाने के लिए, प्रमोशन पाने के लिए, अपनी सैलरी हाइक पाने के लिए आपको काम ज़्यादा करना पड़ेगा ना। जितना ज़्यादा आप टाइम जॉब को डिवोट करोगे उतना ही ज़्यादा सीखोगे और फ्यूचर में आप उतना ही ज़्यादा ग्रो करोगे। हमारी कंट्री पुअर कंट्री है, प्रोडक्टिविटी हमारे यहाँ पे कम है, स्किल लोगों के पास काफ़ी कम है, हमारे यहाँ पे टेक्नोलॉजी का हम लोग उतना ज़्यादा यूज़ भी नहीं करते हैं, तो हमें ज़्यादा काम तो करना ही पड़ेगा अगर आपको अपने देश को आगे लेके जाना है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद यही स्ट्रेटजी अपनाई गई थी जर्मनी के द्वारा, जापान के द्वारा, क्योंकि ये देश तो पूरी तरह से बर्बाद हो चुके थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। अगर आप किसी कंपनी में हो, ईमानदारी से कंपनी से जुड़े हुए हो, अपना काम करते हो, आठ घंटे के बजाय दस घंटे काम करते हो, तो कंपनी की प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है और कंपनी नोटिस करती है आपके काम को, आपको प्रमोशन मिलता है। जब कंपनी ग्रो करेगी तो आप भी ग्रो करते हो। अब जो लोग 70 आवर्स पर वीक को सोशल मीडिया पे क्रिटिसाइज कर रहे हैं, वो जनरली क्या कर रहे हैं, वेस्टर्न कंट्री से कंपेयर कर रहे हैं। अरे भाई उनकी पर कैपिटा इनकम देखिए, सेवेंटी थाउजेंड डॉलर, एटी थाउजेंड डॉलर उनकी पर कैपिटा इनकम है। India की पर कैपिटा इनकम तो टू थाउजेंड डॉलर है ना। तो आप हमारे कल्चर को, हमारी इकोनॉमी को, हमारा जो भी यहाँ पे जॉब मार्केट है, आप उसको उनके साथ कंपेयर नहीं कर सकते ना।